Hi, I'm Muniza Riaz. Welcome to GlitzVisionUSA exclusive. तो हम बात करने आए हैं Ishq Murshid की लास्ट टू एपिसोड्स की, जिसमें जो सलमान साहब हैं उन्हें पता चल जाता है कि Fazal Baksh और Shibra में प्यार हो गया है और उनको लगता है कि जो Fazal Baksh है वो मतलब इतना छोटा आदमी है जो आ, मतलब उसकी अच्छाई से उन्होंने उसको पसंद तो किया, लेकिन अपनी बेटी देने के लिए वो उतना काबिल उनको नहीं लगा। और क्योंकि वो तो शा, Shahmir की असलियत मतलब Fazal Baksh की असलियत तो जानते नहीं है कि वो कौन है, किसका बेटा है, और उनको तो लगता है वो Fazal Baksh है, एक छोटा सा मुलाजिम जो आ, उनकी कंपनी में काम करता है और जो एक अच्छा इंसान है जिसे उन्होंने अपने घर में जगह भी दी और वो बहुत ज़्यादा अच्छा है, लेकिन उनकी बेटी के काबिल नहीं है और जिसकी वजह से वो उसे घर से निकाल देते हैं। यहाँ जो महरीन है वो तो मतलब जानती हैं क्योंकि कि Fazal Baksh बनकर जो Shahmir है वो Shibra को धोखा दे रहा है, और क्योंकि वो तो उससे मोहब्बत करती हैं तो वो उसे ब्लैकमेल करती हैं और चाहती हैं कि ये बात Shibra को पता चल जाए ताकि उन्हें लग रहा है कि Shahmir उन्हें वापस मिल जाएगा। जब Shibra को पता चलेगा उसकी असलियत तो फिर वो जाहिर सी बात है वो तो ये बर्दाश्त नहीं करेगी। मुझे सबसे अच्छी जो बात लगी है पिछली एपिसोड में वो लगा है कि जो Shahmir ने जिस तरह से अपना सच Shibra को बताया, मुझे बहुत अच्छा लगा कि वो उसे वहाँ ले गया जहाँ उसकी माँ है, जहाँ वो इंसान जिससे वो सबसे ज़्यादा मोहब्बत करता है, और वो वहाँ कब्रिस्तान अपनी माँ के पास उसे ले जाता है और वहाँ बताता है अपनी असलियत कि मैं कौन हूँ, मैं Shahmir Sikandar हूँ। और जिस तरह से वो अपना सच उस पर जाहिर करता है और उसके बाद की जिस तरह से Shibra का रिएक्शन आता है, कुछ कुछ नहीं कहती है। उमूमन हम देखते हैं कि भाई अगर सच पता चलता है तो लोग लड़ते हैं, झगड़ते हैं, बुरा कहते हैं, भला कहते हैं, लेकिन वो बहुत ऐसे हो जाती है कि मतलब इतना बड़ा धोखा वाली बात है। लेकिन उसके बाद भी वो जिस तरह से हर मोमेंट को याद करती है कि किस तरह एक इंसान ने, Shahmir ने उसकी मोहब्बत के लिए अपने आप को Fazal Baksh बनाया, और फिर एक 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 चीज़ उसके सामने आती रहती है, एक एक मोमेंट वो याद करती है और जिस तरह से वो वहाँ से चली जाती है, लेकिन वो कश्मकश की हालत में है। वो एक तरफ देख रही है कि एक इंसान उसे इतना प्यार करता है, उसके लिए इतना कर रहा है, उसकी फैमिली के लिए कर रहा है, और दूसरी तरफ उसकी हकीकत ये है किस तरह से उसकी उसको बार बार मतलब धोखा सा हुआ है, जैसे कि वो शादी में जब उसके दोस्त की शादी हो रही होती है, तब भी वो जब उससे पूछती है तो उसको ऐसा बताता है कि मैं यहाँ पे ये अरेंजमेंट के लिए आया हूँ, इस तरह का अपने आप को बताता है। और जब Fazal Bakhsh एक्चुअल Fazal Bakhsh, जब सब्ज़ी वाला इस बात को कि जब वो Fazal Bakhsh बुलाते हैं और वो बोलता है अपना नाम तो ये बोलता है कि Shahmir बोलता है कि मैं मैं Fazal Bakhsh हूँ। तो सारी चीज़ें वो याद करती है कि एक एक मोमेंट को याद करती है, उसके साथ गुजारा हुआ अच्छा टाइम भी याद करती है, उसकी हर ऐसी चीज़ जो उसने उसके लिए कुछ अलग हटके की हो, वो सब याद करती है। और बहुत प्यारा सा एक सीन होता है जहाँ वो अपनी माँ के साथ बैठा होता है, माँ के कंधे पे सर रखता है और उसकी माँ उसको सहला रही होती है। तो बहुत ही खूबसूरत सा एक सीन था लास्ट एपिसोड में जो मुझे बहुत अच्छा लगा। मुझे वो उसका अपना सच बताना, उसका अपनी माँ के साथ किस तरह से बैठ के, क्योंकि अब वो हल्का हो गया, उसने अपना सच बता दिया, उसकी जो हकीकत है उसने बता दी है। और अभी आ, सलमान साहब को तो पता नहीं चला है, शिबरा के जो फादर हैं उनको नहीं पता चला है कि इसकी हकीकत क्या है। एक और सीन मुझे बहुत अच्छा लगता है, हमेशा जब नरगिस आती हैं, मतलब शिबरा की पुप्पो जब आती हैं और फिर Fazal Bakhsh और Shahmir के साथ जो उनका सीन हुआ है जहाँ पे वो आंखों पे तो पट्टी बांधी, उन्हें नहीं पता कि Shahmir ही एक्चुअली Fazal Bakhsh है। और जब Fazal Bakhsh शिबरा की बहन से मिलने के लिए उसके ससुराल आता है और जिस तरह से वो इंटरेक्शन होती है वो उसकी फुप्पी के साथ, नरगिस के साथ, वो भी बहुत इंटरेस्टिंग था। मुझे हमेशा ना उनके सीन बड़े इंटरेस्टिंग लगते हैं, बड़े मज़ेदार लगते हैं, चाहे वो Fazal Bakhsh के साथ हो चाहे वो Shahmir के साथ हो, बहुत बड़े इंटरेस्टिंग होते हैं। Bilal Abbas was so good, specially ऐसे जो बदलता है वो Fazal Bakhsh के करेक्टर में जैसे आता है, Shahmir के करेक्टर में जैसे आता है। और वहाँ खड़ा हुआ उसका नौकर भी जो जो उनके साथ काम करते हैं वो भी किस तरह से वो इंजॉय कर रहे होते हैं, जिस तरह से वो नरगिस से बात कर रहे होते हैं फुप्पो से, तो वो बड़ा इंटरेस्टिंग था। जब वो बोलती जाओ अपनी बहन से मिल लो, तुम क्या कर रहे हो, उनको ऐसा लगता है भाई ये तो छोटा आदमी, ये तो कुछ लेके नहीं आया है, और उन्हें नहीं पता कि जो सब कुछ आ रहा है ये Fazal Bakhsh Shahmir ही भेज रहा है। और वो जिस तरह से बोलता है आई लव you कह के जाता है, वो बहुत ज़्यादा फनी फनी उनके जो मोमेंट्स होते हैं। जब उनका सच पता चलता है, आ, सच नहीं मतलब ये कि सलमान साहब को जब ये असलियत पता चलती है कि ये इसको प्यार करता है, Fazal Bakhsh Shibra को प्यार करता है, वो सीन भी बहुत खूबसूरत था। उनका उनका जो गुस्सा होता है उसके बावजूद वो अपना सच जानता है कि वो कितनी बड़ी पोस्ट पर, वो थप्पड़ भी मारते हैं तो खा लेता है, वो सब कुछ बर्दाश्त करता है क्योंकि वो जानता है कि वो Shahmir नहीं वो Fazal Bakhsh है। और उसके बाद वो वहाँ दिल जीतने आया है उनका, वो मेहनत करने आया, वरना वो चाहता शाम एज ए Shahmir भी इनकी बेटी को ले सकता था, मगर उसे उनके हिसाब से बन के उन, उनका दिल जीतना था, शिबरा का दिल जीतना था तो उसकी वो मेहनत करता है। तो वो जिस तरह का वो जो सीन था उनका बहुत ज़बरदस्त और मुझे तो बड़ा मज़ा आया मतलब मज़ा ही आता है Ishq Murshid देखने में। जबकि पता है कि बहुत सारी चीज़ें, अरे ऐसा कहाँ होता है, ऐसा कौन किसी के प्यार में जाके नौकर बन जाता है या कुछ, ऐसा देखा जाए तो नहीं होता है। लेकिन आप उस स्टोरी को भी जो आपने एक रोम कॉम एक अपने लिए कॉन्सेप्ट लेकर आया, उसको भी कितने अच्छे से ले जाना बहुत बड़ी बात होती है। तो मुझे तो बहुत मज़ा आता है Ishq Murshid देखने में और लास्ट टू एपिसोड भी बहुत अच्छी थी। जैसे मैंने बोला, मेरा जो आ, मतलब लास्ट एपिसोड के भी जो सीन जब सच्चाई आती है उनके फादर के साथ, वो उससे पहले वाली एपिसोड का भी सीन हो, चाहे वो नरगिस और उनका आ, सीन हो Fazal Baksh का, तो सब बहुत ज़्यादा ही अच्छे अच्छे से जा रहा है, मज़ेदार भी लग रहा है। जहाँ महरीन की बात है, मुझे लगता है कि वो इतनी, क्योंकि ज़िद है उसे, उसे पाने की ज़िद है, उसे यह है कि मैं जिस चीज़ पे हाथ रखती हूँ मेरी होती है, तो वो उसे चाहिए Shahmir। लेकिन ऐसे दिल नहीं जीते जा सकते हैं, मोहब्बतें ऐसे नहीं पाई जा सकती हैं, छीन के तो कभी नहीं मिलती है। तो उसका दिल तो वैसे भी शिबरा पे के साथ अटका हुआ है, शिबरा में अटका हुआ है। अब ये देखने वाली बात है कि शिबरा किस तरह से आ, उसको माफ़ करती है या किस तरह से आ, इनकी स्टोरी आगे चलती है, देखने वाली बात है। तो अगर आपको मेरा ये रिव्यू अच्छा लगा हो, ये छोटा सा क्विक क्विक सा रिव्यू, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को क्लिक करके रखें। तो नेक्स्ट टाइम जब हम आएंगे या मेरी कोई भी वीडियो अपलोड होगी तो आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा। अपना बहुत ख्याल रखें और अगर आप Ishq Murshid पसंद करते हो तो ज़रूर देखें HumTV पे, YouTube चैनल पर उनके सारे एपिसोड मिल जाएंगे। और नहीं देखा है तो प्लीज़ देखिए, आपको बहुत मज़ा आएगा। अपना बहुत ख्याल रखिए, बाय बाय।